पिसे हम लुशेंट में जो भी कम्प्यूटर का उबजेक्टिब प्रस्ट ने हो देखेंगे आपके एक्जाम के लिए कफी बेनिफेशियल होता है तो स्टाट करते हैं मेरा पहला प्रस्ट है निम्ने लिखित में से किसे कम्प्यूटर का पिताहुआ कहा जाता है जिन्स फा सरवाधिक योगदान के अगर बात करें तो वो जाएगा बॉनुमैन यह बहुत इम्पोर्टन्ट है आपसे यह पुछा जाता है next प्र्थम अन्किय कंप्यूटर के ब्लूप्रिंट के विकास में सरवाधिक योगदान किसका है अगर ब्लूप्रिंट की बात करें तब है चाल्स बेवेज का ही चाल्स बेवेज जिने फादर आफ कंप्यूटर भी कहा जाता है नेक्स्ट है सर पर्थम अधुनिक कंप्यूटर की खोज कब हुई तो देखो ये एक हिस्ट्री बना के पढ़ लो जैसे की दूथिय भी स्यूद चला था तो उसके अंत में मिन्स उसी टैम में ऐसा जरूरत पढ़ा था कि उसमें जो लड़ाय हो रहा था तो आपस में सब Kenia में पढ़ पना कोंप्यूटर बना तो आध्रीड कंप्यूटर की क्या खोज कब हुई उनिस सो झी आलिस उनिस सो झी और पर कंप्यूटर की भौतीक-बनावट कहलाती है तो अगर भौतीक बनावट की बात हो तो होता है hardware hardware नेक्स्ट है कम्प्यूटर के संचालन में पढ़युक्त प्रोग्राम नियम तथा कम्प्यूटर किडियाओं से समंदित अन्य लिखित सामिग्री को क्या कहा जाता है तो उसे हम कहते हैं software software नेक्स्ट है computer का नियंतरक भाग कहलाता है computer का जो नियंतरक भाग कहलाता है brain जो होता है क्या कहलाता है CPU CPU फिर computer के मस्तिस्क को कहा जाता है या computer का मस्तिस्क किसे कहा जाता है CPU नेक्स्ट है computer का मुख्य पटल कहलाता है means main जो होता है तो क्या कहलाता है mother board mother board ध्यान रखेगा father board उसमें नहीं होता mother board ही होता next computer hardware जो आकड़ा को बहुत अधिक मात्रा को भंडार कर सकता है क्या कहलाता है जिसे कि हम लोग कोई data जिसमें रखते हैं उसे क्या कहते हैं चीप देखो यह सब भी डिस्क चैसे हुआ या magnetic tape होता है तो यह सब भी data को store करता है लेकिन यहां पर क्या जुक्र क्या गया है बहुत अधिक इन में से सबसे अधिक क्या करता है तो चीप करता है चीप और सबसे कम कि अगर बात करें तो यह चुब किये टेप और उसे भी कम floppy disk सबसे पहले बना था floppy disk इस टैप का shape था उसका floppy disk का तो सबसे कम floppy disk और सबसे अधिक चीप फिर है integrated circuit मिन्स आई सी चीप का विकास किसे ने किया था जेस किल्वी ने किया था कौन किया था जेस किल्वी हमारा आंसर क्या हो जागा सी नेक्स्ट है integrated circuit चीप मिन्स आई सीप पर किसकी पड़त होती है बहुत important person किसकी पड़त होती है silicon silicon की चुंप्रकिय डिश्क पर अच्छ眼 यह से कोस्टिन आया सिलिकन के ये आप मुझे कमेंट को मन्स बताओ हिंट के लिए बता दू कि उसी को गार्डन सी टी भी कहा जाता है अब बता दो नेक्स्ट है चुम्किये डिस्क पर किस पदार्थ की परत होती है चुम्किये डिस्क पर किस पदार्थ की परत होती है तो वो होती है आईरन आकसाइड की किसकी iron oxide next है computer में किसी सब्द की लंबाई किस में मापते हैं अगर कोई हम word उस पे लिखते हैं तो उसकी लंबाई हम किस में मापते हैं bit में bit और bite में confusion नहीं करना है bit में मापा जाता है ठीक ना फिर है megabyte में मापते हैं megabyte में हम क्या मापते हैं कम्प्यूटर की अस्मिर्थी छम्ता कम्प्यूटर की अस्मिर्थी छम्ता फिर है इस्टोरेज माध्यम की छम्ता की इकाई इकाय हमिली होता है जो चोटा पार्ट था उसे ही कहा जाता है 24 चोटा पाट होता है वो क्या बाइट भाइट फिर से एक भॉख भॉख सब्सक्राइब किस समंद्धित मेमोरी क्या करता है construit सिसंद्ध्य k समंद्धिते बी कम्प्यूटर हाइड्वेगर जो आक रोग को बहुत अधिक मात्रा में भंडाणित कर सकता है क्या कहलाता है यह वी प्रसनाया था तो होता है तो प्युक्त दोनों हो जाएगा फिर सरवाधिक सक्तिसाली कंप्यूटर होता है कौन सा होता है सूपर कंप्यूटर सूपर कंप्यूटर नेक्स्ट है डिजिटल कम्प्यूटर किस सिध्यांद पर काड़ी करता है तो गन्ना सिध्यांद पर वो काम करता है अंसर यह याद रखना गन्ना सिध्यांद पर सरवाधिक तेजगति का प्रिंटर कौन सा होता है सरवाधिक तेजगति का प्रिंटर कौन सा होता है कौन सा होता है लेजर प्रिंटर लेजर प्रिंटर और सबसे अच्छा प्रिंटर भी यही होता है लेजर प्रिंटर सूपर कंप्यूटर अनी कंप्यूटरों से किस च्पीटर में एक यूज करते हैं उसमें कई सारे सीपीउ स्रेनी करम में लगाए होते हैं तो परिकलन च्पीउटा क्या होता उसका बहुत फास्ट होता है सबसे अच्छा सूपर कंप्यूटर रहता है इसे पहले तीहां था चैना का अब बन गया है यूएसे का सुमित ठीक न और साथ ही इंडिया का बात करें तो मिहीर है सबसे फास्ट सूपर कंप्यूटर यह चेंज होते रहता है आप याद रखोगे फिर अधुनिक डिजिटल क किया जाता है तो इंडिवार्य का होता है तो दुई अध्री अंक पदधिवि पदो क्या हौता है जीरो और एक होता है हिंदी में अकर दिककत हो तो अगर आप जहां एकजा देने की जा रहे हो तो वहाँ क्या क segunda आप पॉंट को चेंज भी कर सकते ओनलाइन एक जाम होता है तो आप इंग्लिस करके उसको स्वल्ब करोगा तो असानी समझ में आ जाएगा मैंने लिखित में से कौन सी बैग्यानिक कंप्यूटर भासा है तो सारा क्या है बेसिक हो या कोबल हो या फोर्टरन हो पासकुल हो सब क्या कंप्यूटर की भासा है लेकिन बैग्यानिक कंप्यूटर भासा कौन सा है फोर्टरन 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 यादे रुखेगा फिर एक प्रोग्रामिंग के लिए कौन सा भासा चाहिए तो उसके लिए भी हम यूज़ करते हैं कोबल कोबल का भी पड़े हैं कोबल क्या है इनसे सहाहिक language है कोबल नहीं होगा Fortron एक dal फोटरण ठीक लां जो साइंस की भासा होती है वह होती है प्रोग्रामिंग की भासा फिर एंगलेजी भासा के समान उच अस्त्र ये computer भासा कोन सी है तो इसमें क्या हो जाएगा कोबल अंग्रेजी भासा के समानी ही होती है यह तरी लिन उच्छ है ठीक ना कोबल नेक्स्ट किस भासा में सरवाधिक उप्युक्त डोकुमेंट संबाब है मिन्स सबसे अधिक डोकुमेंट जो होता है किसमें होता है वो होता है कोबल में कोबल फोर्ट रन एलगोल पास्कल आधी भासाओं को सीखने के लिए किस भासा को नीव का पत्थर माना जाता है मिन्स कौन सा उसका वो सीखने के बाद ही हम कुछ सीख सकते हैं तो कौन सा होता है बेसिक बेसिक फिर जतिल वैग्यानी गन्नाओं के लिए पडियोग किया जाता है तो हम क्या करेंगे फोर्ट रन फिर बेसिक भासा का पडियोग निम्न में से किस कारी के लिए किया जाता है तो उसका प्राडम हमें सरल भासा को सीखने के लिए नाम सही के लिए बेसिक है बेसिक के बाद ही चाहे हम कोबल हो, फोर्टन हो, पासकल हो, कोई भी हम language या सीथी plus-plus हो सीखते हैं next है भासा जिसे computer समझता है वह निस्पादित करता है क्या कहलाता है उसे हम कहते है machine language computer भासा Java का अविस्कारक कौन है तो Java का अविस्कारक कौन है Sun Microsystem Sun Microsystem जाद रखेगा यह बहुत बार पूछा गया question Sun Microsystem और सबसे पहला अप्लिकेशन software का कंपनी कौन सा है तो वह IBM IBM यह सेंट फ्रांसिस्को में USA में लगा था यह सारा question आप से पूछा जाता है फिर अधिक्तर computer समझ सकता है कौन सा भासा तो वह है अंग्रेजी भासा सद्रिस उच अस्तर्जे निर्देश ए सही है Next Computer's Grid क्या होते है ग्रीट क्तलब मतलब होता है जुता ठिक ना तो एक शॉफ्ट्वेर अवसंब रॉजना जिससे कई अवरी कलन्पतिस्थान जूरे होते हैं एक ने चुसे कई अव्पतिस्थान जूरे होते हम बख्रों मित्वाद में मीड़ कोई नहीं है Microsoft की द durable किया गया था तो इनमें से कोई नहीं किसके द幅र्व किया गया मैक्रोफ्ट जिसके इधी कौन में और विलिड के लिए इक औरेकल किया इक डाटावेश सोफट्वेर है क्या है डाटावेश सौफट्वेर निकस्ट है कौन कौन सा सफ्ट्वेर सब्द संसाधन के लिए प्रयोग किया जाता है कौन सा सफ्ट्वेर सब्द संसाधन के लिए प्रयोग किया जाता है तो क्या करते हैं एक्सल में यूज करते हैं तो इन में से क्या हो जाएगा कोई नहीं हो एक्सल फिर कंप्यूटर में पास्वार्ड किस आएगा सही से विस अंदर में जो हम समाने रखे होते हैं आपका जो डाटा होता है उसको वो क्या करता है सुरक्षित करता है नेक्स्ट है वह युक्ति जिसके द्वारा आकड़ों को टेलीफॉन के माध्यम से बाइनरी सिंग्नलों की सहायता से भेजा जाता है क्या कहलाता है मोडेम, मोडेम फिर कम्प्यूटर کی चार अंकों वाली तारीक फोल्डिजिट सिस्टम डेट्स संगरा करने की और समर्थता को क्या कहा जाता है उसे हम कहते हैं वाई-टू के समस्या मिन्स फोल्डिजिट वाली जो तारीक होती है उसे वो नहीं लय रहा तो से हम क्या क 대해 सबस्यादी कंप्यूटर है नेक्स्ट कंप्यूटर साक्षर्था दिवसम कब मनाते हैं दो दिसंबर दिसंबर को फिर नासा दुआरा बेक्सित सरवादिक तेज सूपर कंप्यूटर कौन सा है तो देखो इसमें पुराना दिया गया है इसके एकॉर्डिंग हम अंसर पढ़क सुमित सुमित ठीक ना फिर भारत में सिलिकन वैली कहा है तो यह मैंने पुछा था आप से यह कहाँ पर है बैंगलोडो बैंगलोडो और दुनिया का सिलिकन वैली जो है वो सैंट फ्रांसिसको यूएसे में है फिर बिस्व का पर्थम इलेक्ट्रोनिक डिजिटल कंप्यू एक नेकस्ट वह प्रसंद आगया कि भारत में डिर्मित पर्थम कंप्यिटर कौन सा है तो पर्थम ँपिटर अगर बात करें तो वहोगा सिध्यार्त और अगर पर्थम शुपर कंप्योटर करें तो हो जाएगा बढ़ो और अभी कौन सा है मीहिर याद रखिए कि मैक्रोश संस्था है Microsoft क्या है तो एक software रुना देख कैसा software operating system talking system क्या करेंगे software विकास करने वाली एक संस्था ये newij و schools company के शंस्था है तो देखो Joyce को सब जानता है लेकिन संस्थापकः में पॉल एलन व हुँ थी उनके साथ तो पॉल एलन और विल उप्रोक्त दौनों सही है फिर मैक्रोशोफ्ट के सा संस्थापक कौन है तो सा संस्थापक की अगर बात करें तब हम बस मारेंगे पॉल एलन को पॉल एलन next है सूचना राजपत किसे कहते हैं में जिसके through out हम क्या करते हैं सूचना को transfer करते हैं उसे कहते हैं internet फिर है email का जनुदाता किसे माना जाता है तो हम कहते हैं tom listen को कभी कभी आप से यही प्रसंद पूछा जाता है कि email में e का मतलब क्या होता है इलेक्ट्रोनिक mail ठीक ना यह आप ठीक लगाईएगा next है मारा भारत का पर्थम computer क्रित डागघर कहां बना जिसमें computer की facility उपलब दूभी तो वह बना न्यू देल्वी में न्यू देल्वी भारत ये railway मिन्स भारत में railway के अंतरगत सर पर्थम computer क्रित आरक्षन व्यवस्था कहां लगाई गई मिन्स कहां पर लगाया ये computer क्रित वह भी न्यू देली तो कुछ भी हो चाहे पोस्ट ऑफिस हो ये railway station हो कहां पर न्यू देली फिर फिर है www का पुर्ण रूप क्या होता है तो वर्ल्ड वाइड वेव वर्ल्ड वाइड वेव अच्छा एक प्रस्न आया था कुछ दिन पहले intelligence वीडियो में उसमें था डवल्ड डवल्ड वाइड वेव इसका मतलब पुछा जा रहा था आप से इसका मतलब होता है वार्म ठीक ना तो याद रखना अब आपसे ऐसे भी प्रस्न पूछे जाते हैं नेक्स्ट कंप्यूटर के संधर में आर ए-म का तात्पड़ी क्या होता है तो वह होता है प्रसेशिंग उनिट फिर है ड का तात पड़ी क्या होताया है क्या होता है कंप्यूटर एडड़ डिजाइन ये बहुत वार भटा जाओ चुका है ड का कंप्यूटर एड़ेड डिजाइन फिर है tak diffाटाई है फिर कैना सब्सक्रप्र का प्र Оп होगा ग है और आप से प्लिक टिस्क फिर डिय्डनि मेमॉरी है मैंनासर क्या हो जाएगा वी फिर नceğini Leg вход पादक में पेंटियम ब्रांड नामसी बेचा जाता है तो पेंटियम का क्या आता है मैक्रो प्रोशर मैक्रो प्रोसर सर नेक्स्ट है डबलु डबलुडबलु के अविस्कारक या प्रवर्तक कौन है तो कौन है टीम वर्नस ली फिर याहू गूगल एवं MSN है क्यों एक प्रकार का क्या है तो यह है इंटरनेट साइट्स इंटरनेट साइट्स या इसको आज से भी आएगा सर्च इंजन अब का इसे भी लिखा रहेगा तो सर्च इंजन में टिक्कर हो गया फिर एक कंप्यूटर सब्दकोस में सी डी अक्षर की उपर युक्त किया जाता है तो इसका क्या होगा है फूल फॉल फॉर्म कंप्यूटर की वासा नहीं है नेक्स प्रस्ट नमारा है निमनलिखित में से कौन सी सुचना प्रद्व की सब्दावली नहीं है तो परकास भंडारन नहीं होगा क्योंकि साइवर एसपेस अप्लोड मोडेम सब कुछ है फिर है बिस्व का सब से तेज कंप्यूटर कौन सा ह तो देख अभी मैंने वारबार दिक्र किया है तो बिस्व का अगर पूछे तो हम क्या मानेंगे पहले तीहां थिरिये था ये लेकिन अब क्या है सुमित है ठीक न तो आप जब एक्जाम देने जा रहे हो तो इससे पहले देख लेया करो ये किस का है यूएसे का है नेक्स् कंप्यूटर डाटर की सबसे छोटी एक आइकाउंसी है यह भी हम पढ़े हैं बिट फिर है माइकल एंजेलो वाइरस है तो यह क्या है कंप्यूटर का वाइरस है देखो कितना अजीव टैप का मिंस्वाप्शन दिया गया है ता आप असानी से एलिमिट कर सकते हो इसको एक कंप्यूटर वाइरस है माइकल एंजेलो नेक्स्ट है साड़े कंप्यूटरों में लागू होता है क्या लागू होता है मसीनी भासा मसीनी भासा सब में डालना होगा फिर है एपल क्या है देखो क्या सब है एक फल है कंप्यूटर नेटवर्क है कंप्यूटर भासा है चौत सब्सक्राइब कम्प्यूटर में रिलेटेट सब्सक्राइब और वैसे भी ध्यान रखना है एपल जो है फूरूट कम वेजिटेबल अधिक है कभी क्या करना नेट पे गूगल पर सच करो कि इस एपल फूरूट और वेजिटेबल के आता देखना वो वेजिटेबल आ इसे जो आकरों को आव्यक में परिवर्तन करती है तथा वए टरमिनल से कंप्यूटर की ओर कंप्यूटर से टरमिनल को टेलिफोन लेइन पर संप्रसित करती है तो वो कौन करता है वो करता है मोडेम मोडेम कौन मस्तिक्स की काड़ी परनाली की नकल करने वाला सबसे तेज गति वाला कंप्यूटर होगा तो कौन सा होगा क्वांटम कंप्यूटर क्वांटम कंप्यूटर मस्तिक्स की बात हो मस्तिक्स की काड़ी पर नाली की नकल करेगा तो होगा quantum computer जैसे कि आप एक होकिन सेंटिस्ट जिनका विद्धान्त हो गया तो बोल नहीं पाते थे तो उनको जो computer लगाया गया तो उनके लिए क्या था quantum computer था वो क्या करता है दिमाग को read करता है बड़े इनको read करता है नेक्स्ट है कौन सी भावा परमानु अनुसंधान के अंदर द्वारा विक्सेत सूपर कंप्यूटर योजना है तो कौन सा है अनूपम अनूपम फिर एक computer की अस्मिर्ती समानी तोर पर किलो बैट आत्वा मेगा बैट के रूप में बेक्त की जाती है एक बैट बना होता है आ मैक्रोशॉप्त द्वारा निर्मित की गई थी तो कब की गई थी 2000 में 2000 अब इसके समझो कि विंडो के द्वारा विंडोज ठीज एप हम लोग विंडोज 10 यूज कर रहे हैं तो विंडो ठीज जो है कब लॉंच क्या गया था 2000 SP में computer क्या है क्या सब जागिया है computer में भंड क्या है चारों सही है वह तो क्या हो जाएगा emerging नेस्ट किसी व्यवस्था में computing करन किया वसकता होती है क्यूं होती है उसको करने में दृट्ड एक्छा सक्टी की जन सक्टी के प्रशिक्षन की बिल्कुल सही है संबदीत बितिये संसादनों की और एक अत्यदिनिक संज रचना की यह सभी चारों सही है नेक्स्ट है एसेंबलर का काड़ी क्या है एसेंबलर जो होता है कंपीटर में उसका काम क्या होता है उसका काम होता है निए ए गन्ट में पूल करती है दो पुछा जाएक प्रसन आहिए आपसे सम्मिटित है क्यां जैए अब क्या दालते हैंसे के डालता है कीबर्ट की इस जो गुर्स में क्या होता है कि यह उसलिए्प कर दे से तो उसमें का मतलब होता है अन्वांटेड मैसेज मिंस जो आप नहीं चाहते हो फिर भी जो मैसेज आ रहा है आपके पास तो होता है spam message mail उसको कहा जाता है next person ने वारा computer के संदर में ALU क्या होता है arithmetic logical unit mathematical logic unit तो arithmetic यहां पर logical unit यहां पर आंजर क्या हो जाएगा भी चाहिए फिर एनिम लिखित में से कौन सी सुची पुरेद्यों की पड़ी भास यह नहीं है इसमें से क्या है पीन का पीन का क्या है एक लड़ा को मिसाल है ठीक ना जैसे अगनी अकास यह सब है वज़ितर से पीन का लड़ा को मिसाल है यह सब login, modem, password क्या है computer related word है फिर है IC means integrated circuit के अविसकार किस पीधी का जन्म हुआ तो यह लगाया गया तिर्थी पीधी में थार्ड जैनरेशन computer में IC लगाया गया अचा भाक्यूम ट्यूब जो था वो किस पीधी में हटा दिया गया यह आप मुझे अच्छा लगा हो तो लाइक कीजी और कमेंट करके बताई कैसा लगा और अपने दोस्तों के साथ वी सिर गीजे ताकि उनको फैदा हो और अगर चैनल पर नए है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको मूर अपडेट मिलता रहेगा और जो करसे लेटन मिलता है नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जाए हिंद